हेलो एवरीवन, मैं पूजा और दोस्तों स्वागत करती हूँ आपका Stress Free Gardening पे। अभी काफ़ी सारे कमेंट मुझे मिल रहे थे कि इस सीज़न में हम कौन सी कटिंग लगा सकते हैं और पौधों के नाम बताकर भी बहुत से दोस्त पूछते हैं कि क्या इस पौधे की कटिंग ज़्यादा गर्मी में और सर्दियों में पूछते हैं कि सर्दियों में लगाई जा सकती है या नहीं। तो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी ऐसे पौधे जिनकी कटिंग जब आपको मिल जाए तभी लगा सकते हैं। उनसे जुड़ी कुछ ज़रूरी बातें साथ के साथ बताती जाऊंगी, तो वीडियो के एंड तक बने रहिएगा ताकि आप अपने गार्डन में ज़्यादा से ज़्यादा पौधे बिना खर्च किए ऐड कर सकें। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। और वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप इंस्टाग्राम पर हैं वहाँ पर मुझे फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पर आप अपनी प्रॉब्लम्स भी मेरे साथ शेयर कर सकते हैं अपने प्लांट की फ़ोटो के साथ। इसके अलावा आप मुझे मेरे सेकंड चैनल पूजा नैन राणा के नाम से उसको भी फॉलो कर सकते हैं कुछ डिफरेंट वीडियोस के लिए। वहाँ पर मैं लगभग जो प्रोडक्ट्स मंगवाती हूँ या यूज़ करती हूँ उनके छोटे-छोटे रिव्यूज़ आपके साथ शेयर करती हूँ, तो अगर आप उसमें इंटरेस्टेड हैं तो उसको भी फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए फटाफट से शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो दोस्तों लिस्ट का पहला प्लांट है ये वॉन्डरिंग ज्यू का प्लांट। बहुत खूबसूरती से बढ़ता है। इसकी कटिंग जब भी आपको मिल जाए आप लगा लीजिए। स्टार्टिंग में जब कटिंग लगाते हैं तो थोड़े दिन थोड़ी डल रहती है, धीरे धीरे ग्रोथ स्टार्ट ये प्लांट करता है और एक बार जब ग्रोथ स्टार्ट हो जाए तो आप देख सकते हैं इसकी ग्रोथ कुछ इस तरीके से होती है, गमला नज़र भी नहीं आता है। तो आप वॉन्डरिंग ज्यू की कटिंग साल में कभी भी लगा सकते हैं जब भी आपको मिल जाए। नेक्स्ट प्लांट है दोस्तों पर्पल हर्ट का प्लांट, और ये प्लांट वैसे हल्की फुल्की शेड में भी ग्रो कर जाता है, लेकिन इसका जो ये कलर है अगर आप इसको इसी तरीके से मेंटेन करना चाहते हैं तो इसको कम से कम तीन घंटे की धूप तो ज़रूर चाहिए, तो ये भी लगाया जा सकता है। इसी के साथ ये प्लांट आप देख सकते हैं, ये है ऑल्टरनेंथ्रा का प्लांट। ये बुश की तरह बहुत छोटा रहता है, इसकी कटिंग भी साल में कभी भी लगाई जा सकती है। हैंगिंग बास्केट में ये प्लांट काफ़ी खूबसूरत लगता है, छोटे गमलों में भी काफ़ी अच्छा लगता है। ग्रीन टोपियारी सी इसकी बन जाती है, तो आप ऑल्टरनेंथ्रा को भी लगा सकते हैं। तो तीन प्लांट मैंने आपको बता दिए हैं, वॉन्डरिंग जू, पर्पल हर्ट और ऑल्टरनेंथ्रा का प्लांट। इसमें कलर भी आते हैं, बड़ी पत्तियां वाला भी आता है, जैसे उसकी पत्तियों में एक पिगमेंट होता है और ये ग्रीन कलर का है, तो कलर भी इसमें आपको मिल जाएंगे। इसके साथ ही यहाँ पर है चेन प्लांट। चेन प्लांट की कटिंग जब भी आपको मिल जाए साल में कभी भी लगा सकते हैं। बहुत खूबसूरत प्लांट है, इजी टू मेंटेन है, बिगनर है तो आप ज़रूर इस प्लांट को ट्राई कीजिए। शेड में भी ग्रो कर जाता है, सनलाइट में भी ग्रो कर जाता है, हार्डी प्लांट है, बेस्ट प्लांट है। कटिंग जब मिल जाए आप एक प्लांट ले आइए, साल के अंदर ही पाँच दस प्लांट आप ईजिली इससे बना लेंगे। तो चेन प्लांट या ऑक्टोपस प्लांट भी इसको कहा जाता है, तो आप ये भी ईजिली साल में कभी भी कटिंग से ग्रो कर सकते हैं।
नेक्स्ट ये एवरग्रीन प्लांट है दोस्तों, ये है टर्टल वाइन। इसको भी साल में कभी भी आप कटिंग से लगा सकते हैं। गर्मियाँ इसका बेस्ट टाइम होता है। हालाँकि अगर सर्दियों के स्टार्टिंग में इसकी कटिंग लगा ली जाए तो ये सर्दियों में भी अच्छा ग्रो करता है, बस इसको धूप चाहिए होती है। धूप में ये ज़्यादा अच्छा ग्रो करता है। अगर धूप नहीं मिलती है तो पत्तियों के बीच का जो जो इनकी स्टेम्स हैं वो थोड़ा सा लेगी हो जाती हैं, यानी पत्तियों के बीच का गैप बढ़ जाता है। के साथ दोस्तों नेक्स्ट प्लांट हमारे पास है रिहो का प्लांट, रोहियो भी इसे कहा जाता है। इसमें भी तीन से चार कलर आते हैं। तो इसकी कटिंग भी साल में कभी भी लगाई जा सकती है, जब भी आपको मिल जाए। इसकी एक पिंक वैरायटी आती है, एक डार्क पर्पल कलर की आती है, ये ग्रीन और पर्पल का मिक्सचर है। तो ये आप कभी भी कटिंग से लगा सकते हैं। इसके अलावा एग्लोनिमा फैमिली का ये प्लांट चाइनीज़, इसको चाइनीज़ एग्लोनिमा भी कहा जाता है। कटिंग से बहुत आसानी से लग जाता है। सबसे हार्डी एग्लोनिमा है ये। इसकी कटिंग आप साल में कभी भी लगा सकते हैं। इसकी कटिंग पानी में भी ईजिली ग्रो कर जाती है, यानी एक स्टेम हो आपको मिल जाए, टूट जाए प्लांट की, तो पानी में रख दीजिए, पंद्रह दिन में ही उसमें रूट्स निकल आएंगी। छोटे पॉट में रखिएगा, ईजिली रिजल्ट मिलेंगे। इसके बाद ये आप देख रहे हैं, ये है चाइनीज़ मनी प्लांट। ये पानी में उगता है, इसको पानी ज़्यादा चाहिए होता है। इसको बिना छेद वाले गमले में उगाइए और इसकी मिट्टी में हल्का पानी हमेशा रहे। आपको इसी तरीके से लश ग्रीन जो ग्रोथ है वो मिलती रहेगी। इसकी सिंपल एक रूट के साथ एक लीफ मिल जाती है तो दो महीने में ही इस तरीके से बुशी प्लांट आप इजीली बना लेंगे। तो इसकी कटिंग भी साल में कभी भी लगाई जा सकती है। इसके अलावा जो प्लांट है वो है हमारे पास, ये देख सकते हैं, ये है बेबी सनरोज़ का प्लांट। गर्मियों में तो इसकी कटिंग कभी भी लगा सकते हैं, सर्दियों में भी मिल जाए तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। सर्दियों में इसकी पत्तियां थोड़ी मुड़ी मुड़ी रहती हैं, जीवित रहता है प्लांट, मार्च आते ही फटाफट से ग्रोथ शुरू कर देता है। तो कटिंग लगाकर भूल जाइए, हाँ पानी ज़रूर दीजिएगा, ऐसा नहीं है, मिट्टी सूखने पर पानी ज़रूर दें। तो इसकी कटिंग लगाएं, गर्मियों में इसको धूप ज़रूर दें अगर फ्लावरिंग नहीं हो रही है। अगर फ्लावरिंग आपको चाहिए तो हल्की फुल्की खाद इसमें देते रहें, एन पी के नाइनटीन नाइनटीन दे सकते हैं या बनाना पील की फर्टिलाइज़र डाल सकते हैं घर पे ही बना के। उस पर वीडियो चाहिए तो बता दीजिएगा। तो बेबी सनरोज़ की कटिंग भी साल में आप कभी भी लगा सकते हैं, जब आपको मिल जाए ईज़िली लगा लीजिएगा। हैंगिंग बास्केट का बेस्ट प्लांट है। लिस्ट में दोस्तों हार्डी प्लांट में एक नंबर और आता है और ये है येलो बेल प्लांट। और ये एक ट्रीनुमा मतलब एक पेड़नुमा बढ़ता है। आप देख सकते हैं गमले में लगा हुआ, काफ़ी वीडियोस में आपको दिखा चुकी हूँ इस प्लांट की।
शेयर कर चुकी हूँ यानी कि तो ये भी कटिंग से साल में कभी भी लगाया जा सकता है, बहुत आराम से ग्रो करता है। इसी के साथ ये रखा हुआ है हमारा चंपा का प्लांट। चंपा जो है वो आपको ईज़िली मिल जाएगा पब्लिक एरिया में, कटिंग ले आइए। और इसकी कटिंग ऐसा नहीं है आपको काटने की ज़रूरत है, हाथ से भी तोड़ेंगे तो ईज़िली टूट जाती है, बहुत ही सॉफ्ट स्टेम होती है इसकी। तो इसकी कटिंग भी साल में कभी भी आप लगा सकते हैं। ये भी बहुत अच्छा ग्रो करता है और बहुत आसानी से ग्रो कर जाता है, ख़ास मेहनत नहीं माँगता है। ज़्यादा पानी ना दें इसकी कटिंग को तो ईज़िली आप इसे मेंटेन कर पाएंगे। ये है हमारे पास स्पाइडर प्लांट, छोटे से गमले में लगा हुआ है, देख सकते हैं, और ये इसके बेबी प्लांट है। तो जैसे ही आपको ये कहीं नज़र आए तो ये बेबी प्लांट आपको ज़रूर नज़र आएंगे। तो एक बेबी प्लांट ले आइए, दो महीने में ही प्लांट बहुत अच्छा ग्रो कर जाएगा और इसका छोटे से छोटा बेबी प्लांट भी ईजिली ग्रो कर जाता है। पानी में भी आप, ये है song of India, song of India भी आसानी से कटिंग से चल जाता है। आप इसकी कटिंग जब आपको मिल जाए ले आइएगा, आराम से आप इसे अपने गार्डन में लगा सकते हैं। और सैंडी सॉइल का इस्तेमाल कीजिएगा, मॉर्निंग की धूप ज़रूर मिले प्लांट को, अच्छी ग्रोथ रहेगी। तो सॉन्ग ऑफ इंडिया और ड्रेसिना फैमिली के और प्लांट भी दिखाऊंगी, ये भी ड्रेसिना फैमिली में काउंट होता है, तो इन प्लांट्स को आप इजीली कटिंग से लगा सकते हैं। ये रहा ड्रेसिना प्लांट ही है ये, आप देख सकते हैं पत्तियों का कलर ऊपर, और इस तरीके की पतली सी स्टेम होती है। नीचे से बेबी प्लांट भी निकलते हैं और इसको कटिंग से भी आप इजीली लगा सकते हैं। तो ड्रेसिना फैमिली के काफ़ी प्लांट मिल जाएंगे दोस्तों आपको। तो ड्रेसिना फैमिली का कोई भी प्लांट हो कटिंग से बहुत आसानी से चल जाता है। ये ड्रेसिना IT है, ये देख सकते हैं आप, पानी में इसकी कटिंग रखी हुई है, काफ़ी वीडियोस में आपके साथ शेयर किया है। तो ये भी आप ईज़िली ग्रो कर सकते हैं कटिंग के द्वारा। जब भी आपको कटिंग मिल जाए ले आइएगा और लगा लीजिएगा, रिजल्ट ज़रूर मिलेंगे। यहाँ मैंने आपको ड्रेसिना फैमिली के चार से पाँच प्लांट दिखाए हैं, कोई भी आपको मिल जाता है आप लगा सकते हैं। इसके बाद ये है मिल्की बुश और इसको डेविल बैकबोन भी कहा जाता है। इसकी कटिंग भी आप इजीली लगा सकते हैं। ये ग्रीन है और इसकी एक वेरीगेटेड वैरायटी आती है जिसमें वाइट कलर देखने को मिल जाएगा ग्रीन के साथ। तो इसकी कटिंग भी साल में कभी भी लगाई जा सकती है। तो आप डेविल बैकबोन की कटिंग भी ईजिली कभी भी लगा सकते हैं। ये है हमारा यूफोर्बिया मिली, सनलाइट इसको खूब सारी चाहिए। इसकी कटिंग जब मिल जाए ले आइए। हाँ, ध्यान रखिएगा इसकी में कांटे बहुत ज़्यादा होते हैं और आउटडोर लगाने के लिए बेस्ट प्लांट है। तो आप इसको भी ईज़िली अपने घर में ग्रो कर सकते हैं, आउटडोर लगा सकते हैं। और इसमें फ्लावरिंग होती है, इसमें कलर भी आपको काफ़ी देखने को मिल जाएंगे।
नेक्स्ट प्लांट है दोस्तों मनी प्लांट। मनी प्लांट आप सब जानते हैं, कटिंग से साल में कभी भी लगाया जा सकता है। अगर आप कटिंग में इतने माहिर नहीं हैं तो मदर प्लांट से ही आप डायरेक्ट एक स्टेम लीजिए और उसको दूसरे पॉट में लगा दीजिए। जैसे ही ग्रोथ स्टार्ट हो जाए फिर उसको आप मदर प्लांट से अलग कर दीजिए, कट करके आपको नया प्लांट मिल जाएगा। इस प्रोसेस को कैसे करना होता है अगर उस पर वीडियो चाहिए तो कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा, आपको मिल जाएगा उससे रिलेटेड वीडियो जल्दी ही। और ये है हमारा फिलोडेंड्रॉन हार्ट लीफ प्लांट। ये भी ठीक मनी प्लांट की तरह ग्रो करता है, वैसे ही इसकी कटिंग भी साल में कभी भी लगाई जा सकती है। इसमें तीन वैरायटी आती हैं, तीनों वैरायटी मैंने अक्सर आपको अपनी वीडियो में शेयर की हैं। कोई भी वैरायटी जैसे नियॉन है, ग्रीन है और एक मिक्स आती है, कोई भी लगा सकते हैं। यहीं रखा है ये हमारा, देख सकते हैं आप एरोहेड जिसको सिंगोनियम कहा जाता है। पानी में इसकी कटिंग लगी हुई है, इसकी कटिंग साल में कभी भी लगाई जा सकती है और शेड में भी ये ग्रो कर जाता है, धूप में भी ग्रो कर जाता है, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। कैसा भी एरिया हो आपके घर में बहुत आसानी से ग्रो कर जाता है। इसमें तीन से चार वैरायटी आती हैं, कोई भी कभी भी आप लगा सकते हैं। नेक्स्ट है ये जो कि है हमारा पर्पल वाला कलर है, इसमें नियॉन कलर भी है। ये है स्वीट पोटैटो वाइन ऑर्नामेंटल। इसकी कटिंग भी कभी भी लगा सकते हैं। पानी में भी इसकी कटिंग ग्रो कर जाती है, मिट्टी में ईजिली ग्रो कर जाती है। सैंडी सॉइल रखिएगा, मॉर्निंग की हल्की धूप दीजिएगा, कलर मेंटेन रहेगा, ग्रोथ डबल रहेगी। जब इसको धूप बिल्कुल नहीं मिलती है, काफ़ी लोग इसको इंडोर रख लेते हैं, तो इसकी ग्रोथ होती है लेकिन इतनी अच्छी नहीं होती है। उल्टा इसमें इंसेक्ट्स का अटैक भी बहुत जल्दी हो जाता है। तो आप इस पर इंसेक्टिसाइड स्प्रे करते रहिए, दो महीने में इसको प्रून कीजिए और इसकी कटिंग ऐड करते रहिए। आपके गार्डन में ये इतना ज़्यादा फैल जाएगा कि आप बांट बांट कर थक जाएंगे। तो आप इस प्लांट को भी साल में कभी भी जब भी मिल जाए कटिंग से लगा सकते हैं। ये देखिए, ये पर्पल हर्ट, ये सारे प्लांट यहाँ कटिंग से लगे हुए हैं। ये देखिए, ये है लाल झड़ी का प्लांट, ये भी बहुत अच्छा ग्रो करता है। इसको भी आप कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। ऑल्टरनेंथेरा फैमिली से ही ये बिलोंग करता है, बुश की तरह बढ़ता है। इसको बाउंड्रीज़ पर हेज बनाने के लिए छोटा सा जैसे डिवीजन बनाना चाहते हैं प्लांट के थ्रू, तो उसके लिए यूज़ कर सकते हैं। ये है रोहियो का पिंक वाला कलर। मैंने आपको पहले ग्रीन यानी नियॉन और पर्पल वाला शेड दिखाया था। ये है ग्रीन, वाइट और पिंक। तो रो, रोहियो में तीन से चार कलर आते हैं, कोई भी आपको मिल जाता है, ईजिली कटिंग से लग जाएगा। इन दिनों कटिंग मार्च अप्रैल में आप लगा सकते हैं। कटिंग पोर्चुलाका की भी नाइन ओ क्लॉक जिसे कहा जाता है। ये है हमारा सलेशिया, इसकी कटिंग भी साल में कभी भी लगाई जा सकती है। अभी इसकी कटिंग आप ज़रूर कहीं मिल जाती है तो एक बार कटिंग घर में ऐड कर लीजिए। आप इसको इतनी जल्दी अपने गार्डन में डबल कर पाएंगे क्योंकि ये बहुत तेज़ी से बढ़ता है और बहुत अच्छा भी लगता है। छोटी-छोटी पत्तियां रहती हैं, हैंगिंग बास्केट में भी काफ़ी खूबसूरत लगता है। दो कलर मेरे पास हैं, मैंने आपको जो दिखाए हैं। यहीं पर ये है हमारा आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा प्लांट है। ये है कोलियस। कोलियस की काफ़ी कलर वैरायटी आपको मिल जाएंगी। कटिंग से कभी भी लगाया जा सकता है, पानी में इसकी कटिंग ग्रो हो सकती है। उस पर स्पेसिफिक वीडियो मैंने आपके साथ शेयर किया हुआ है। इस वीडियो के एंड में उसका लिंक दे दूंगी, अगर आप देखना चाहते हैं तो आप इसकी कटिंग भी साल में कभी भी लगा सकते हैं। बहुत हार्डी प्लांट है, ईजिली ग्रो कर जाता है और बहुत ही वैरायटी आती है कलर की इसमें, कोई भी आप ईजिली अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। तो दोस्तों ये थे वो पौधे जिनको आप अपने गार्डन में कभी भी ऐड कर सकते हैं, यानी जब आपको इनकी कटिंग मिल जाए तभी आप इनको लगा सकते हैं। हमेशा ध्यान रखें जब पौधा डॉर्मेंसी में होता है उस समय पर पौधा रिएक्ट नहीं करता, यानी कि उस समय पर जब आप, आप उसकी कटिंग लगाते हैं तो हो सकता है आपको एक स्टेम ही नज़र आए, लेकिन ऐसे समय पर जब आप कटिंग किसी पौधे की लगाते हैं तो कम से कम दो ढाई महीने का इंतज़ार ज़रूर करें ताकि पौधा जब डॉर्मेंसी से निकले तो अपनी जो ग्रोथ है वो शो कर सके। कई बार हम कटिंग्स को हिला देते हैं या हमारे अंदर पेशेंस नहीं होता है, उसे थोड़ा सा हिला कर देखते हैं रूट्स बनी या नहीं, तो ये गलती ना करें और एक कटिंग कभी ना लगाएं। एक पौधे की एक ही गमले में कम से कम तीन से चार कटिंग लगाएं ताकि दो के चलने के चांस आपके ज़रूर बढ़ जाएं। तो उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपके लिए किसी न किसी रूप में हेल्पफुल ज़रूर रही होगी। अगर हाँ तो लाइक कीजिएगा। आप ही के जैसे आपके दोस्त या फैमिली मेम्बर हैं जो Gardening करना पसंद करते हैं उनके साथ आप ये वीडियो शेयर भी कर सकते हैं। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ध्यान रखिए, खुश रहिए, बाय बाय।